आज की वीडियो में जारेंगे निफ्टी बैंक, निफ्टी कल के दिन किस तरह से बिहेव कर सकती है, कहां पर हम प्रापड़ पे ट्रेड ले सकते हैं, कहां पर एंट्री एग्सिट पॉइंट होना चाहिए, लिवेल्स का निकल के आ रहे हैं, ऑप्शन चिन देता किया रहे ह चले शुरू करते हैं वीडियो को, 15 मिन के टाइम पर हम निफ्टी का चार्ट यहां पर मैंने ओपन के रखा है, सारे के सारे लिवेल्स जो है नए बनाएंगे, और लिवेल्स की बात करो तो रेजिस्संस आज के दिन निफ्टी ने बनाया हुआ है 24,368 का, और उसके बाद सपोर्ट की बात करें तो निफ्टी में सपोर्ड बन रहा है यह वाला लिवेल्स जहां पर मुरा ट्रेडिंग वा था यह वाला सिसन है वो, और मुरा ट्रेडिंग के बाद जो सपोर्ड बना है वह 24,285 का सपोर्ट, उसके बाद नीचे सपोर्ड बन रहा है निफ्टी में यह support and resistance बन रहे हैं nifty में next support की बात करूँ तो next support 24,076 का है अब हमें trade कैसे लेना है हम यहाँ पर जो है levels तो मेने mark कर लिए strategy के आउनी चाहिए हमारे लिए Monday के लिए तो यह हम थोड़ा सा discussion कर लेते हैं यहाँ पर अगर flat opening होती है nifty 50 जिन की moving adage 200 जिन की moving adage दोनों के ऊपर चल रही है nifty तो अगर समझ लिए फ्लैट ओपनिंग होती है फ्लैट ओपनिंग होते होके यह जो support है यह break कर जाती है नीचे की तरफ इस तरह से फ्लैट ओपनिंग होई नीचे आई support break किया retracement लिए और फिसे एक बार नीचे आती है तो 50 जिन की moving average और 200 जिन की moving average दोनों के नीचे आने जरूरी है nifty अगर यह दोनों भी तोड़ देती है यह दोनों ही moving average भी तोड़ देती है तो हमारे पास next support 24,176 है और उसके बाद अगला support है 24,076 का यह दोनों भी support important होने वालए है अगर fler opening होई आप्साइड निकलती है तो यह resistance important होने वाला है यह resistance को तोड़ के अगर इस तरह से projection बना के अफसाइड निकलती है तो हमारे लिए यहा पे कहyyPkay trade बनेगा समड़ी जह flat opening होई upside निकली एक retracement लिया है यहां से फिर हम एक recovery plan कर सकते हैं तो यह strategy हमारे लिए होने वाले है resistance अगर 24,368 का तूर जाता है तो हमारे पास call लेने के लिए मुका मिलेगा यहां पे हम call लेंगे retracement और फिर यहां से यहां तक का हमारा पहला target होगा target है 24,498 का उसके बाद अगला target है 24,605 का यह दोनों ही target हमारे पास NFT में होने वाले हैं ठीक है अगर gap down opening होती है तो भी यही target रहेगी उपर की तरफ अगर gap down opening होती है तो नीचे की तरफ भी कि यही target होने वाले है हमारे थिक है निफ्टी की बात हो गई अब हम देख लेते हैं निफ्ट में को चार्ट बटन बन रहा है कि यह एक चार्ट बटन बनता हुआ नजर आ रहा है हमें जो M बैटन है M बनने के बाद यह देखे इस तरह से movement नजर आया है अगर यह M बैटन की ऊपर अगर निफ्टी निकल जाएगी तो यह M बैटन जो है फेल हो जाएगा अगर यहां पर निकल जाती है M बैटन फेल हो जाएगा तो यह M बैटन फेल हो जाएगा सकता है उसके बाद option चंड़ेता जाने के option चंड़ेता क्या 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 रहा है तो बात करें तो bank.net में यह trend line बनके निकल के आ रहे है बहुत ही respectively यहाँ पर follow हो रही है आप देख पार एक बार दू बार तीन बार चार बार यहाँ पर respectively follow हुई है अब अगर हम बात करें कि चार्ट बटन क्या बन रहा है तो चार्ट बटन में अगर हम देखे तो यहाँ पर एक आप देख पार रहेगा अच्छा गासा सकता है बैंक निफ्टी में अगर यह ट्रेंड ब्रेकाउट हो जाती है इस तरह से तो हमें अच्छा मोमें डेखने को मिल सकता है हो सकता है बैंक निफ्टी 52,400 भी हमें लेवल दिखा दें तो हमारे बास लेवल्स क्या होने चाहिए यह हम थोड़ा सा दिसक्सिन कर लेदे यहाँ पर लेवल्स बन रहा है रेजिसंस जो बन रहा है वो है 51,813 का पहला लेवल दूसरा लेवल हमारे पास बन रहा है यहाँ पर की तरफ वो है 52,004 का उसके बाद जो अगला लेवल बन रहा है हमारे पास वो है यहाँ पर 52,200 का यह हमारे पास अगला लेवल बन रहा ह important होने वाले हैं, क्योंकि यह सारे resistance है, important resistance है, क्योंकि यह सारे important resistance है, क्योंकि यहां से bank nifty गिरी थी, यहां से फिर से गिरी, यहां से फिर से गिरी हुई है, और यहां से फिर से गिरने की तैयारी हो सकती है, तो यह सारे resistance हमारे लिए इंपोर्टेंट है, बिल्कुल भी इग्नॉर मत की जगा, नेचे की तरफ support की पात करें, तो यहां पर support बन रहा है, 51,649, 675 का हमारे पास support बन रहा है, यह important level होना चाहिए, और यहां पर next support बन रहा है, directly हमारे पस 51,323 का, उसके बात जो अगला support है, वह है 51,168 का, तो यह सारे support important होने वाले हैं, अगर 51,168 का support भी break हो जाता है, तो next support हमारे पास 51,013 का level है, जो रहा है, 51,000 का रहा है, यहां पर एक चोटा सा gap भी छोड़ा हुआ हुआ है, यहां पर gap छोड़ा हुआ है, यहां पर gap छोड़ा हुआ है, तो यह support भी हमारे लिए important होने वाला है, जो है 50,888 का, यह सारे support important है, चोटे-चोटे levels बन रहे हैं, लेकिन सारे-सारे important level है, तो थोड़ा सा discussion कर लेते हैं, अगर flat opening होई, upside निकले, trend line को break किया, तो पहला हमारा resistance होगा 51,813 का, उसके बाद अगला resistance होगा 52,004, और उसके बाद next resistance है, 52,362 का. नीचे के तरह बात करें, तो नीचे के तरह अगर flat opening होती है, 200 जिन के moving होड़े, 50 जिन के moving होड़े, दोनों को ही तोड़ जाती है, bank nifty, तो हमारे पास next level है 51,323, उसके बाद 51,168, next level है 51,013, और उसके बाद 50,888 का level. यह सहरे ही level important होने वाल है नीचे के तरह. अगर bank nifty downside आती है, दोनों ही moving average को break करने के बाद, तब ही हमारे लिए put side एक safe entry बनेगी. और call side कब safe entry बनेगी जब trend line का breakout हो जाएगा upside के लिए. अगर bank nifty में chart pattern के बाद कुरूं तो यहां पर एक अच्छा खासा chart pattern, double button बना था, उसके बाद एक retracement हुआ, reflection होने के बाद एक बड़ी rally देखने को मिली, बड़ी rally के बाद एक फिर से retracement और फिर से एक बड़ी rally के तयारी में, बैंक निफ्टी लग रही है, लेकिन हो सकता है यहां पर एक head and shoulder pattern, बैंक निफ्टी में बना तो था, यह double button, बैंक निफ्टी में बना तो था, अब देख पा रही है, इस तरह से double button बना था, एक rally आई, फिर एक retracement हुआ, अब यहां से bank nifty upside जाने के लिए ready हो सकती है, लेकिन bank nifty में एक possibility और नजर आ रही है, अगर यहां पर एक head and shoulder इस तरह से बन जाए, इस तरह से अगर head and shoulder bank nifty ने बना दिया, clearly मैं आपको बता दिया, यह देखे, इस तरह से अगर head and shoulder bank nifty ने बना दिया, तो फिर bank nifty यहां से अगर गिरती है, तो यहां से फिर गिरती ही चले जाएगी, यहां तक के level भी हमें देखने को मिल सकते है, जो है 50,400 तक का, तो यह head and shoulder भी important होने वाला है, इसे भी ignore मत कि जोगा, एक अच्छा सा चार्ट बटन बनने दीजगा, अगर breakout होता भी है, तो यहां पर fake breakout भी हो सकता है, trend line का, तो fake breakout से बचना है आपको, fake breakout से किस तरह से बचा जाएगा उसके लिए मिने और वीडियो बना रखियो उस वीडियो को आप जा के देख सकते हो, चालं के प्ले लिए में प्लेली में मिल जाएगी बड़ेरिख को पकड़ ना सिके, बड़ी रैली को किस तरह से पकड़ जा सकता है, वो भी मने वीडियो बना रखिय उस वीडियो को भी आप जाके देख सकते हो, चालं के प्लेएो भी अपको मिल चाएगी, किस तरह से Candlestick Pendant work करती है, कब work करती है, कब work नहीं करती है, वो सब कुछ मैंने सिखा रखा है वीडियो में, उन वीडियो को आप जाके देख सकते हो, चलंगे प्लेलिस में सारी वीडियो दे रखी है, कब आपको trade लेना है, कब नहीं लेना है, किस तरह से Candlestick Pendant work करती है, कैसे बनाई जा सकता है, लाइम माकन में Candlestick Pendant work करती है, कब trade लेना चाहिए, कब नहीं लेना चाहिए, वो भी मैंने सिखा रखा है, आप उन वीडियो को भी जाके देख सकते हो, उसके बाद अगर बात करूं तो यहां पर आप Moving Average देख पारो, पचास दिन की, दो सो दिन की, दोनों ही Moving Average के बारे मैंने वीडियो बना रखी है, देखा है, दोनों ही Moving Average के इस तरह से वर्क करती है, कब वर्क करती है, कब वर्क करती है, कब आपको trade लेना है, कब नहीं लेना है, सब कुछ मने इप इस वीडियो में भी सिखा है, यहां पर आप देख पारे, क्रोस ओवर होख क्रोस ओवरिंne की बार मुक्ने अचु काНе से रहु रही दिखाई ० इस तरह इस तरह से रहेां ड़ी ना तो क्रोस ओवरिं पर क्लोस साथ पारण वीडियो वोक करते हैं वो सारे चार्ट बीडिंग के पारण के वीडियों मैं इसीऊ फरे व में दीटेल में उन वीडियों पी आप जा के देख सकती है in-r7 यहीर से स्टाडिजी में इंडिगेटर की बात करो तो आरे सही है, सुपर टरंड है, MSCD है, जितने भी प्रॉफिडबन इंडिगेटर है, बोलिंजर बेंड है, तो सारी इंडिगेटर है, मैंने वीडियो बना रहे हैं, वीडियो को आप जाके देख सकते हो, चाहिए के प्लैलिस में मिल जाएगी मुझे बहुत अच्छा लगता है, ऐसे ही देखते रहा है कि यह करिए, और अनलिस वीडियो तो आपको बिल्कुल ही मिस नहीं करने, क्योंकि अनलिस वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको, लेकिन अनलिस वीडियो में भी मैं छोड़ी-चोड़ी ची क्या कहती है, support and resistance daily क्या कहती है, market में daily कुछ ना कुछ नया होता रहता है, तो daily कुछ ना कुछ नया क्या हो रहा है market में, यह सिखना भी आपके लिए जरूरी है, इसलिए analysis वीडियो भी देखना आपके लिए जरूरी है, बाकि सारी वीडियो आपको चाने के playlist में मिल जरूर जाके देखें, बहुत जादा important वीडियो में आपके लिए बना रही है, जितनी भी EMA है, 20MA, 9MA, 5MA, 50MA, 200MA, 20MA की भी वीडियो है, जितनी भी EMA सारी वीडियो आपको मिल जाएगी चानल के playlist में, उन वीडियो को भी आप जाके देख सकते हो, इस तरह से work करते है, कब सबकुछ मैंने डीटेल में सिखा रहा है, ट्रैप से किस तरह से बचा जाएए, उसके लिए भी मैंने वीडियो बना रहा है, उसमें एक इंडियो को भी आप जाके देख सकते हो, वो भी चौनल के playlist में मिल जाएगी, support and resistance की भी वीडियो मैंने बना रहा है, साइड वीडिय बात कर लेते हैं, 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 बात कर लेते का option चिंदेता कह रहा है कि 24,300 पर अच्छा कासा open interest बैटा हुआ है, सबसे अच्छा open interest बैटा हुआ है, 24,200 पे और 300 पे. तो अगर market 24,300 या 200 आती है, एक recovery यहां से देखने को मिल सकती है. अगर upside की बात करें, 24,400 पर अच्छा कासा open interest है, उसके बात 24,500 पे है. तो अगर market upside निकलती है, तो 24,400 या 500 आने के बाद, एक downfall हमें यहां से देखने को मिल सकता है. यह अभी तक का option चिंदेता, nifty का कह रहा है, वैसे option चिंदेता live market में update होता रहता है, तो live market में ही उसे observe करना जरूर है, तभी आप एक अच्छा profit market से निकाल सकते हो, वह मेंने वीडियो में सिखा रहा है, उस वरी को जाके देखे, तभी आपको समझ में आएगा कि live market में किस तरह से option चिंदेता को observe करके पैसा बनाया जाता है. Bank Nifty का option चिंदेता देख लेते, अगर हम देखे तो अच्छा कैसे open interest हमें नजर आ रहा है, यहां पे एकस्पाइरी देख लेते हैं, कुनसी एकस्पारी है, 6th November के एकस्पाइरी है, और यहां पे अगर हम अच्छा कैसे open interest लेगे तो 52,000 पे हमें अच्छा कैसे open interest लेगा है, और अगर downside निकलती है, तो 51.000 Finder का support लेके एक upside का rally दिखा सकती है. यह अभी तक का option चंटेता कहह रहा है, bank nifty का, आप Monday को observe कर लिजेगा, आप मेरी वीडियो को देखे कि किस तरह से, option चंटेता कि जो वीडियो में बना रही है, उस वीडियो को देखे, आप observe कर लिजेगा, मंदे को किस तरह से market behavior कर सकती है. तो यही था दोस्तो, वीडियो में वीडियो कैसे लगी है, मुझे comment में जरू बताइएगा, आपके comment से मुझे motivation मिलता है, आपके लिए इच्छे-चे वीडियो बनाने के लिए चानल पर पहली बारायते चानल को subscribe किजिए, notification bell को press कर लिजे, ताकि मिलाने मली हनने वीडियो की notification आपको मिलते रहे, वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को like और share जरू किजिए, ताकि और लोग भी इस वीडियो के देख के analysis करना सीख सके, एक profitable trader बन सके, अपने loss को देरे-देरे recover कर सके. Telegram channel को join करना चाते है, link description मिल जागा, आप अहां से Telegram channel को join कर सकते हैं, और debit account open करना चाते है, उसका भी link description में दिया हुआ है, आप debit account भी open कर सकते हैं. Thank you so much.